महवा चुनने के लिए ग्रामीन कीश परकार जंगल में आग लगाते हैं आईए इस वीडियो के माध्यम से हम देखते हैं अव शाल भर लेका हैं अव अब तुतकावल जब खरावल खरावल खरा जान के लावे खाली पता जले किन पहले सावल यहीं पूर्खान सावल खरकावल कह तो कि दो दो आएब अजाखने दिसकें, कि आपक जी कि अचाया है, आपक जाल स्कावी जिए लिए टॉला जागा अजागाए लिए जोर गिलागाई चालो एक जागाई जिए चारो जागाई मुझ्या पास चला जाल जिल पास लगा वहला क्यों पकल के जारी है? लुट्षी पुरा जंगल में पूरा जंगल आग लगा देखी इसे कलिए आपको लोग पकल के लादी तो हमपका के जगा? जुल बना के ज़ादा चल गी यदि हम लोग सामाई पर नहीं पहुचते ये पूरा जंगल को आग लगा वे थी आपन पर अएसे चूने य्डाया द्होरा धोड़ा जलाफे जलावी पते तो चूने भर बेसी तो प्रत नहीं पर देखे तूर्ट एक हाँ आपको पता है जेंगल में आपको पता है कि आग लगाने से हमें कितना नुक्सान होता है तो मेट में अपने सर को बुलाते हैं वही आपको बताएंगे कि आग लगाने से क्या नुक्सान होता है आप लोग जेंगल में आग लगाकर बहुत बड़ा पापके हैं जेंगल में आग लगाना अच्छी बात नहीं है आप लोग महवा बीचने के लिए जेंगल को आप बरबात कर रहे हैं आप लोग जानते हैं खेत में फसल लगाने के बाद फसल को बड़ा करने के लिए कितना मेहनत करना पड़ता है खेत को जोटते हैं कोडते हैं फसल फिर वोते हैं जड़ में पानी देते हैं तब कहीं जाकर वह फसल तयार होता है और तुम लोग कभी सोचा कि जंगल में कौन खाथ पानी देता है जो इतने बड़े-बड़े पेड़ पौधे होते हैं खेत की तरह जंगल का भी एक किसान होता है जो पेड़ पौधे को बढ़ा करता है जंगल में भूमी के उपरी भाग पर कई तरह के किड़े मकोड़े जंगली जीव जन्तू होते हैं जो मीटी को खोदते रहते हैं अपना बील बनाते हैं मीटी को चाट चाट के भुरभुरा बना देते हैं इसी पर जब बीज गिरता है और जब बारिस होती है तो पेड उगना शुरू हो जाता है वास्तों में यही किडे मकोडे जंगली जीवजन तो जंगल के असले किसान हैं और जब हम जंगल में आग लगा देते हैं तो यह किडे मकोडे जंगली जीव शब मर जाते हैं इतना ही नहीं पेड पोधे को भी नुकसान पहुचता है जंगल की जड़ी पुटी नश्ट हो जाती है और जंगल पर निर्भर रहने वाले जीवजन तों के जीवन पर संकट पड़ाने लगता है जंगल में आग लगने से कितना नुक्षान होता है यहां गाउं के लोग महवा बिछने के लिए जो जंगल में आग लगाते हैं वो भी अप्रण कर रहे हैं कि जंगल में हम आग नहीं लगाएंगे जदी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सस्क्राइब लाइक शेयर और कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर करें धन्यवाद